हाई गाईस वेलकम बैक टो मैं चैनल आज की वीडियो में मैं आपको अफोड़ेबल बेसिक चीज़े शेव करूंगी जोके मैंने रिसंटली परचिस किया है जोके स्टार्ट होते हैं रुपीज 10 से लेकर एंड होते हैं 200 रुपीज तक स्टार्ट करते हैं काफी अफोड़बल एंड गुड क्वालिटी के चीज़े हैं तो स्टार्ट करते हैं पर उससे पहले अगर वीडियो आपको अच्छी दीकिए तो लाइक करें सुपके साथ शेयर करें और मेरे चैनल को रेट क्लर के सब्सक्राइब बटन को क्लिक करकर सब क्कारण है փश्ष मैंने यहां पर यह टौप नेल पेट लिया है यह वाइट कलर का टॉप नेल पेट है का जो की तो एसलि हमारा जो नेल पेंट हो जैता है जस्ट टौटि रृपीज को यहां पर इस तरह के टिक टैक क्लिप्स लिए हैं जो कि 10 रुपीस में हमें पेर्स मिलते हैं बहुत ही ब्यूटिफुल है इसके गुर्डन एंड वाइट स्टोन काफी अच्छी कॉलिटी का है नेक्स्ट मैंने यहां पर इस तरह के बॉबी पिंस लिए है जो कि पूरा पता हुए अ हैं 6 g कॉलिप्स लिए मिलते हैं बहुत अच्छी पूलिटी का है नेक्स्ट मैंने यहां पर इस तरह के प्लें टैसल एरेंग्स confirme इसकी quality काफी अच्छी है and believe नहीं करोगे यह just 10 रुपीस के earrings है and बहुत ही light weighted and बहुत ही अच्छी quality के है next मैंने यहाँ पर यह hairband लिया है ponytail के लिए इसमें stones दिये गए काफी अच्छी quality का है and इसका भी जो प्राइस है just 10 रुपीस है so next मैंने यहाँ पर इस तरह के clutches लिया है जो के बहुत ही beautiful लग रहे है and मैंने यहाँ पर इस तरह से light crinkler का एक clutches लिया है and यह black में white stones दिये गया है इसकी भी quality काफी अच्छी है just 10 रुपीस कही आता है next मैंने यहाँ पर यह salt and black pepper के लिए इस तरह की डिबी लिया है जो के just 10 रुपीस कहाती है काफी अच्छी quality की है next मैंने यहाँ पर इस तरह से loose pigments लिया है glitter pigments लिया है and मैं बहुत ही जल्ड है pressed glitters बनाने वाली हूँ मेरे channel पर so stay tune यह just 10 रुपीस में आता है काफी affordable है and काफी अच्छी है अच्छी quality के है so काफी सारे colors मैंने लिया है try करने के लिए so next मैंने अब इस तरह से tick tap pin का पूरा ही पता लिया है जो के काफी affordable है just 20 रुपीस में आता है and इस तरह की tick tap pin से हम बहुत ही अच्छी से hair styles carry कर सकते है just 20 रुपीस का ही आता है काफी affordable है next मैंने कुछ shop close से purchase किया था summer सारे मैंने इस तरह से यह ice cream का scoop लिया है जो के 180 रुपीस में मुझे मिला है काफी affordable है and इसकी quality भी काफी अच्छी है so summer में हम ice cream try कर सकते हैं यह निकालने में काफी अच्छा लगता है so इसकी quality भी काफी अच्छी है 180 रुपीस मिल आए next मैंने आपर यह shop close से इस तरह का stapler machine लिया है और मुझे यह काफी अच्छा नहीं लगा so यह काफी हद तक देखने में अच्छा है but यह work नहीं करता मुझे बिलकुल नहीं पसंदाया और उसकी price जो है 200 रुपीस है next मैंने flip card से कुछ order किया था and मैंने यहाँ पर यह silicone का hardship में mold मंगया था क्यूंकि chocolates बनाने के लिए so इसका भी जो price जो just 200 रुपीस है I hope आपको आज की मेरी वीडियो अच्छी लगे do let me know the comment के आपको इसमें सो कौन सी चीज़े अच्छी लगे वीडियो अच्छी लगे तो like करे, share करे and मेरे चैनल को subscribe करे क्या करे सिर्फल